Principles of Systematics module six. इस मॉड्यूल के अंदर हम Three Domain System के बारे में पढ़ेंगे। Three Domain System के अंदर जो पहली डोमेन है इसको हम आर्किया कहते हैं, दूसरा इसके अंदर जो किंगडम शामिल है उसको you bacteria कहते हैं और तीसरा यूकैरियोटा। Three Domain System के मुताबिक हम ऑर्गेनिजम्स को तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड कर सकते हैं और ये जो कैटेगरीज हैं इनको किंगडम्स कहते हैं। और इसमें जो पहली किंगडम है वो आर्किया है, दूसरी किंगडम you bacteria है और तीसरी किंगडम यूकैरियोटा है। According to three domain system तमाम ऑर्गेनिज्म को तीन डोमेन्स के अंदर, तीन किंगडम्स के अंदर हम एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसमें जो पहली किंगडम है आर्किया, इसके अंदर प्रिमिटिव बैक्टीरिया शामिल है और इसकी जो एग्जाम्पल है वो हेलोबैक्टीरियम सेलिनेरियम है। इसी तरीके से जो दूसरी किंगडम है you bacteria, इसके अंदर एडवांस किस्म के बैक्टीरिया शामिल हैं जैसे कि इकोलाई। इसी तरीके से तमाम किस्म के ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि यूकैरियोटिक हैं जिनके अंदर न्यूक्लियस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर बंद होता है, ऐसे तमाम ऑर्गेनिज्म को यूकैरियोटा के अंदर रखा जाता है। तो according to three domain system there are three major kingdoms and all organisms can be adjusted into three kingdoms. अब Three Domain System के मुताबिक वायरसेस की पोजीशन कहाँ होगी, क्योंकि वायरसेस डीएनए हैं या आरएनए है और इनके गिर्द प्रोटीन की शील्ड मौजूद होती है जिसको कैप्सिड कहते हैं। तो Three Domain System के मुताबिक वायरसेस की कोई डोमेन नहीं है। यहाँ पे कंपैरिजन दिया गया है you bacteria और आर्किया के कौन से ऐसे करेक्टर करेक्टर्स हैं जो इनके अंदर रिजेंबल करते हैं और इनके अंदर क्या डिफरेंसेस हैं। सबसे पहले अगर इनके अंदर हम सेल टाइप की बात करें तो दोनों के अंदर प्रोकैरियोटिक सेल है। इसका मतलब ये है कि इनका जो सेल है उसका न्यूक्लियस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बगैर है। इसी तरीके से अगर हम इनकी सेल वॉल के बारे में बात करें तो you bacteria के अंदर जो सेल वॉल है इसके अंदर पेप्टाइडोग्लाइकेन मौजूद है, जबकि हम आर्किया के अंदर अगर बात करें तो आर्किया के अंदर पेप्टाइडोग्लाइकेन मौजूद नहीं है, बल्कि इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन्स हैं, जबकि कार्बोहाइड्रेट भी इसके अंदर पॉलीसैकेराइड्स हैं या फिर इनके अंदर सेल वॉल होती ही नहीं। इसी तरीके से अगर हम एंट्रॉन्स की बात करें तो you bacteria के अंदर एंट्रॉन्स नहीं होते, जबकि आर्किया के अंदर एंट्रॉन्स मौजूद होते हैं। एंट्रॉन क्या चीज़ है? Intron basically non coding regions होते हैं। इसी तरीके से राइबोसोमल प्रोटीन्स की अगर हम बात करें तो You bacteria के अंदर राइबोसोमल प्रोटीन्स मौजूद नहीं होती, जबकि आर्किया के अंदर राइबोसोमल प्रोटीन्स मौजूद होती हैं। इसी तरीके से अगर हम डिजीज़ के हवाले से बात करें तो you bacteria ये पैरासिटिक हो सकते हैं और ये डिजीज़ काज कर सकते हैं, जबकि अगर हम आर्किया की बात करें तो आर्किया क्योंकि पैरासिटिक नहीं है, कोई भी डिजीज़ इनसे नहीं होती। इसी तरीके से अगर हम इनकी जीन रिजेम्बलेंस की बात करें विद द यूकैरियोट्स, तो जो you bacteria है, you bacteria के अंदर कोई रिजेम्बलेंस नहीं होती यूकैरियोटिक्स ऑर्गेनिज्म के साथ, जबकि आर्किया के अंदर रिजेम्बलेंस मौजूद होती है। तो इस मॉड्यूल के अंदर हमने देखा कि Three Domain System के मुताबिक हम ऑर्गेनिजम्स को तीन कैटेगरीज के अंदर डिवाइड कर सकते हैं और इनको हम किंगडम का नाम देते हैं। इनमें से पहली किंगडम आर्किया थी जो कि प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म है, प्रिमिटिव बैक्टीरिया है, जबकि you bacteria इसके अंदर एडवांस बैक्टीरिया शामिल है और तीसरी जो किंगडम है वो यूकैरियोटा है। यूकैरियोटा के अंदर ऐसे तमाम ऑर्गेनिज्म शामिल हैं जिनके अंदर न्यूक्लियस के गिर्द वेल डिफाइंड न्यूक्लियर बाउंड्री मौजूद होती है।